कब है रमा एकादशी? कहते हैं कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की जो एकादशी होती है उसे रमा एकादशी कहते हैं और ये बहुत महत्वपूर्ण एकादशी होती है। इसमें कृष्ण भगवान के केशव रूप की पूजा की जाती है और रमा जो नाम है वो महालक्ष्मी का एक नाम है। इस बार 28 अक्टूबर 2024 को सोमवार वाले दिन रमा एकादशी है। कोई तिथि में इधर उधर नहीं है, इसी दिन है, ना इसके पहले ना इसके बाद। आपको बता दूँ, इसी एकादशी से दिवाली का आगाज़ हो जाता है। अगले एक हफ्ते तक, भाई दूज तक हम दिवाली के त्यौहार कुछ ना कुछ मनाते रहते हैं। कभी हम एकादशी मनाएंगे, उसके बाद हम धनतेरस मनाएंगे, फिर हम छोटी दिवाली मनाएंगे, फिर हम बड़ी दिवाली मनाएंगे, फिर हम गोवर्धन मनाएंगे, फिर हम भाई दूज मनाएंगे। तो लगातार अब आपकी घर में दिवाली का आगाज़ हो चुका है और उम्मीद करती हूँ कि आपने सब तैयारी भी कर ली होगी। इस एकादशी पर आप व्रत रखें ना रखें, चावल का भक्षण यानी चावल बिल्कुल नहीं खाएं, चावल का दान ज़रूर करें, ज़रूरतमंद को चावल दें और आकाशदीप ज़रूर जलाएं। केशव नाम बोलते हुए आकाशदीप जलाएं और रमा बोलते हुए आकाशदीप जलाएं। इससे माँ लक्ष्मी की और भगवान विष्णु की असीम कृपा आपके ऊपर बनती है। इस एकादशी का व्रत रखने से वाजपेयी यज्ञ का फल प्राप्त होता है और जो आकाशदीप जलाता है, जो तुलसी पर दीपक जलाता है, जो महादेव के पास दीपक जलाता है, जो भगवान विष्णु के पास दीपक जलाता है, वो कल्प सालों तक, वर्षों तक उसके अगर पितृ नर्क दोष में पड़े हों, पितृ दोष में पड़े हों या प्रेत योनि में पड़े हों, उन्हें भी छुटकारा मिल जाता है। और आपके घर के मुख्य दरवाजे पर भी दो दीपक सोमवार वाले दिन जरूर जला रहे हैं। कब है एकादशी, उसका महत्व मैंने बता दिया। कार्तिक की ये पहली एकादशी है और बहुत महत्वपूर्ण एकादशियों में से एक एकादशी है। दान पुण्य करें, दीप जलाएं। कार्तिक जब भी होगा, कोई भी पूजा होगी, कोई भी पाठ होगा, उसमें दीप जरूर सम्मिलित होगा।